हे गाइस, देखो बहुत सारे लोग परेशान हैं डिक्सन जैसे स्टॉक से, क्योंकि डिक्सन ने बहुत अच्छा रिटर्न निकाल के दिया था और उसके बाद अभी फिर से वो बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है। सबसे पहले तो आप समझ लो कि डिक्सन ने काफ़ी अच्छा रीज़न, बहुत अच्छा प्रॉफिट क्यों निकाल के दिया। जब मान लेते हैं कि जब फोर जी, फाइव जी, ये सारी चीज़ें, मतलब फोर जी बहुत तेज़ी से फैल चुका था इंडिया में, अब इंटरनेट का क्रेज़ इस तरीके से फैल चुका था कि लोगों ने बहुत ज़्यादा मोबाइल खरीदना स्टार्ट कर दिया। मतलब बहुत ज़्यादा जो बिलो पॉवर्टी लाइन वाले थे उन लोगों ने भी मतलब छोटे छोटे से थोड़ा मतलब एडवांस फीचर्स फ़ोन उन्होंने भी खरीदना स्टार्ट कर दिया। इस वजह से मोबाइल का डिमांड बहुत ज़्यादा हो गया और इंटरनेट इतना स्पीड चलने लगा कि भाई लोग केवल जितना ज़्यादा मतलब वो लोग जॉब करके नहीं कमा सकते थे, उससे कम से कम तीस चालीस नहीं सीधा पचास से सौ गुना ज़्यादा वो लोग केवल जो है ऑनलाइन से कमाना स्टार्ट कर दिए। सपोज मान लेते कि अगर आप बीस हज़ार रुपये कमा रहे थे, ठीक है, केवल ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ आप कमा रहे थे, वो भी एक जॉब करके नॉर्मल, वो भी चौबीस घंटा जॉब करना पड़ता था, एक नहीं और कोई काम नहीं कर सकते, लेकिन यही काम ऑनलाइन करके ले एक महीने में ये लोग तीस लाख, चालीस लाख, पचास लाख रुपए तक कमा ले रहे थे। तो इस तरीके से ऑनलाइन का क्रेज़ बढ़ा, जिसकी वजह से मोबाइल बहुत सारे लोगों ने खरीदा था, बहुत सारे लोगों ने खरीदा था फोर जी आने से। अब तो फाइव जी और सिक्स जी भी आने वाला है, क्योंकि अभी फाइव जी भी अगर आप देखोगे तो इंडिया के कोने कोने में नहीं फैला है, टाइम लगेगा लेकिन हो जाएगा। लेकिन अब देखोगे तो गवर्नमेंट सिक्स जी के ऊपर भी काम करना स्टार्ट कर दिया है, सिक्स जी के ऊपर काम करना भी बहुत ज़्यादा लोगों ने फोकस कर दिया है। और ऑनलाइन में अगर आपका आजकल के डेट में देखोगे तो कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है यहाँ पर। अब इसके वजह से डिक्सन का स्टॉक अगर आप देखोगे तो मार्केट की वजह से, उनके प्रॉफिट की वजह से या ग्लोबल रिसेशन की वजह से बोल सकते हैं, बहुत सारे कारण हैं जिसकी वजह से फिफ्टी परसेंट गिरावट में देखने को मिला। ये रहा आपके सामने डिक्सन, डिक्सन देख सकते हैं। तो ये जाने वाला था six thousand rupees, six thousand से इसने एक लो बनाया जो कि थ्री थाउजेंड से भी नीचे था। ऑलमोस्ट ये फिफ्टी परसेंट स्टॉक गिर चुका था। कितना? तो फिफ्टी परसेंट गिर चुका था। अब अगर आप देखोगे तो इतना गिरावट के बाद किसने एंट्री मारा ये स्टॉक को खरीदने के लिए? Kotak. नाम तो सुना ही होगा, नाम तो सुना ही होगा आप लोगों ने पक्का, क्योंकि बहुत फेमस ब्रांड बोल सकते हो, बहुत बड़ी बैंक बोल सकते हो, ये बहुत बड़ी चीज़ आप बोल सकते हो। तो Kotak महिंद्रा ग्रुप ने इस कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया, मतलब स्टेक खरीदा, बहुत बड़ा स्टेक खरीदा। अब देखो हम किसी को गलत या सही नहीं बोल सकते हैं, सबकी अपनी अपनी मर्जी होती है, इस वजह से लोग खरीदते हैं। ज़रूरी नहीं है कि किसी ने खरीदा इस वजह से हमें खरीदना है। आप देखो अगर आपको ये कंपनी अच्छी लगती है तो खरीदो, ठीक है, क्योंकि देखो जो बड़े-बड़े लोग होते हैं ना वो लोग तो लॉस बेयर कर सकते हैं, हम छोटे लोग होते हैं तो क्या छोटे लोग होकर आप लॉस बेयर कर सकते हैं? ये देखिए, आप ये मत देखिए बड़े लोगों ने खरीदा। सबसे पहले तो समझते हैं कि जो डिक्सन है ना, ये ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग करता है। अब ये ओ ई एम होता क्या है, समझ से ध्यान से समझिएगा, ठीक है। अब ये होता क्या है, इसका मतलब होता है कि एक बड़ी कंपनी ने डायरेक्ट ऑर्डर दिया हो, डायरेक्ट ऑर्डर दिया हो, मान लेते हैं किसी तरीके से, आ, किसी भी कंपनी ने, मान लेते हैं कि एक्स वाई जेड कंपनी ने, डिक्सन को डायरेक्ट ऑर्डर दिया है, ठीक है, डायरेक्ट ऑर्डर दिया और बोला है कि भाई मैं हर साल ये ऑर्डर देता हुआ नजर आऊँगा। देखिए मैं आपको बताता हूँ, किसी कंपनी ने बोला कि भाई मुझे जो है पाँच लाख लैपटॉप आपको बना के देने हैं, ठीक है, डिक्सन को। अब डिक्सन इस चीज़ को बनाता है तो कंपनी को ये वापस कर दिया, तो कंपनी इस लैपटॉप को बेचेगी, पक्का बेचेगी, एक बार बेच के थोड़ी ना वो धंधा बंद कर देगी, दोबारा तो उसको बेचना है ना, क्योंकि उसका मार्केट ही यही है। तो इस वजह से क्या होगा कि वो बार बार ये प्रोसेस को अपनाते रहती है, तो बार बार इसको जो है ऑर्डर मिलता रहता है, समझ रहे हो ना। तो इसको बोलते हैं ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग। तो ये बार बार ओरिजिनल प्रोडक्ट को बनाता रहता और देता रहता। उसके साथ साथ अगर आप देखोगे आजकल के डेट में Dixon technology क्या क्या नहीं बनाना स्टार्ट कर दिया। कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स अगर आप देखोगे या लाइटिंग प्रोडक्ट देखोगे, होम अप्लायंस वगैरह, मोबाइल वगैरह बना लेता है, उसके साथ सिस्टम सिक्योरिटी वगैरह भी बनाना स्टार्ट कर दिया। सिस्टम सिक्योरिटी का डिमांड बहुत ज़्यादा है। सिस्टम सिक्योरिटी का मतलब क्या होता है, जैसे कि कैमरा वगैरह देखोगे तो आजकल के डेट में इंडिया में सभी लोग अपने घर के बाहर, घर के नहीं दुकान के बाहर तो पक्का लगाते हैं कैमरा, ठीक है। दुकान के बाहर आने वाले देखो में ऑफिस हो जाते हैं, ऑफिस या बड़े-बड़े कंपनी हंड्रेड परसेंट वहाँ पर कैमरा लगा ही होना चाहिए, है कि नहीं है। या फिर मेट्रो एरिया देखोगे, रेलवे एरिया अगर आप देखोगे, बड़े-बड़े बसेस वगैरह में अगर आप देखोगे तो हर जगह में एयरपोर्ट वगैरह में कैमरा लगा ही रहना चाहिए करके। आने वाले देखिए क्या कि आने वाले पाँच सालों बाद मतलब बहुत ज़्यादा सेल्स होना स्टार्ट हो जाएगा कैमरा का, क्योंकि एक न्यू इनोवेशन देखने को मिल जाएगा आपको। तो Dixon technology अगर आप देखो तो फ्यूचर में काफ़ी अच्छा वैल्यू प्रोवाइड कर सकता है लोगों को, एलईडी टीवी वगैरह बनाने में, स्क्रीन वगैरह बनाने में, और ये बहुत ऊपर जा रहा है। हालांकि सेमीकंडक्टर भी बनाने का मौका मिलेगा तो वो भी Dixon technology बनाने के लिए तैयार है यहाँ पर। और, और इंडिया के कुछ बड़े-बड़े कंपनियों के साथ भी ये जुड़ के काम करने की कोशिश कर रहा है। और ये इन्होंने Dixon technology ने बहुत सारे जॉइंट वेंचर कर रखे हैं। जॉइंट वेंचर का मतलब मैं आपको समझा देना चाहता हूँ, और जॉइंट वेंचर का मतलब होता है कि दो कंपनी आपस में हाथ मिला लेती है, हाथ मिला लेती है, एक तरीके से समझ लो कि पार्टनरशिप कर लेती है। लेकिन पार्टनरशिप में जॉइंट वेंचर में डिफरेंस क्या है कि पार्टनरशिप क्या होता है कि लंबे समय तक दोनों साथ में ही काम करेंगे, जैसे कि वोडाफोन आइडिया है कि नहीं है। लेकिन ये कंपनी क्या बोलती है कि देखो भाई ये जो प्रोजेक्ट मिला है ना हम दोनों मिलकर करेंगे, क्योंकि ये प्रोजेक्ट बड़ा है करके, तो हम दोनों मिलकर करेंगे और जो प्रॉफिट होगा वो हम आधा आधा रख लेंगे, जो भी रेशियो ये लोग डिवाइड करते हैं, समझ रहे हो ना, तो ये लोग आधा आधा रख लेंगे और ये प्रोजेक्ट जैसे ही खत्म हो जाएगा बस ये दोनों साइड हो जाएंगे। इसको बोलते हैं जॉइंट वेंचर। और इन्होंने अपना कैपेक्स भी बढ़ाने के लिए बोल रखा, कैपेसिटी एक्सपेंशन के लिए भी बा, बात कर रखी है, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के लिए भी इन्होंने बात कर रखी है, और भी बहुत सारे इन्होंने जो है एमओयू भी साइन कर रखा है यहाँ पर। इंडिया में इलेक्ट्रॉनिक्स का मार्केट बहुत बड़ा है, बहुत ही बड़ा है। आजकल के डेट में देखोगे तो अर्बन एरिया में वॉशिंग मशीन या फिर अगर आप देखोगे माइक्रोवेव वगैरह, खाना बनाने से लेकर कपड़े धोने तक का, या गेमिंग का भी आजकल के डेट में शौक बहुत ज़्यादा चल चुका है। टीवी वगैरह आप देखोगे तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें हैं ऐसे जिससे लोग जो है अटैच हो चुके हैं। तो पहले नहीं था, अब ज़्यादा हो चुका। तो आने वाले पाँच दस सालों में इसका डिमांड बढ़ता ही जाएगा, पक्का बढ़ता ही जाएगा। तो ये आप देख लीजिए Kotak Mahindra ग्रुप का पोर्टफोलियो। इनका होल्डिंग भी अगर आप देखोगे तो 1.9 लाख करोड़ का है, मतलब एक लाख नब्बे हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा है, ठीक है। 889 को आप समझ लो लमसम लेके चलते हैं, ठीक है। मतलब ऑलमोस्ट टू लाख करोड़ का पोर्टफोलियो है, दो लाख करोड़, बहुत बड़ी चीज़ होती है भाई। इतना बड़ा पोर्टफोलियो अगर आप देखोगे तो Kotak महिंद्रा ग्रुप का कभी भी पोर्टफोलियो अगर आप देखो तो ऑल टाइम इनका जो चार्ट आपको बताया जा रहा है नेटवर्थ, इनके सारे स्टॉक्स काफ़ी अच्छा प्रॉफिट निकाल के देते हैं। तो इन्होंने देखिए बहुत सारे स्टॉक खरीदे हैं, बहुत सारे इन्होंने स्टॉक खरीदे हैं, लेकिन अगर आप देखोगे तो पहले नंबर पे और सबसे ज़्यादा किसी कंपनी में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है सबसे ज़्यादा, तो वो है डिक्सन। उसके बाद आपको ये भी देखने को मिल जाएगा जैसे कि जेके सीमेंट, इंडसइंड बैंक, अपोलो वगैरह देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें तो है, लेकिन सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट इन्होंने केवल Dixon technology में ही किया है यहाँ पर। और यहाँ तक की बात करते हैं तो फॉरेन इन्वेस्टर्स ने जितना भी माल बेचा है, जितना भी माल बेचा है, सभी यहाँ पर डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स ने डाइजेस्ट कर लिया है। देख लीजिए सभी चीज़ें डाइजेस्ट कर लिया। पब्लिक के पास पहले देखेंगे तो thirty seven, thirty nine, forty percent तक हिस्सेदारी चला गया था, देख लीजिए। अब दोबारा इनके पास थर्टी परसेंट हो चुका है। ये गिरने से पहले का यहाँ देख लीजिए, अब दोबारा इनके पास वही हिस्सेदारी हो रही है जो पहले था। पब्लिक से ये चीज़ खरीदा जा रहा है। देखिए पब्लिक से कोई चीज़ खरीदा जाता है तो वो नुकसान पब्लिक को नहीं होता, जिसने खरीदा उनको होता। तो ये होता है लॉन्ग टर्म का प्रॉफिट होता है, मतलब शॉर्ट टर्म में कोई खरीद रहा है, बेच रहा है, ये वो गिरावट भी होता है, लेकिन लंबे समय में आपको अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। पेशेंस रखना पड़ेगा, बाकी स्टॉक मार्केट है, कुछ भी हो सकता है, है कि नहीं। तो उसके लिए थोड़ा बहुत आपको खुद रिस्क लेना होगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो, तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री होगा, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री होगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।